नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। इस वाली वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके फ़ोन से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों, अगर आपको कुछ इस तरह का एरर आपके एंड्रॉयड पर दिखाई देता है, package installer keep stopping, तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको किस तरह से करना है, वीडियो काफ़ी छोटी होने वाली है। यहाँ पर मैं आपको दो से तीन मेथड बताऊँगा जिनको अगर आप फॉलो करोगे तो आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड एंड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो ज़्यादा समय नहीं गवाते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आपको बताते हैं किस तरह से आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। लेकिन दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहे। इसके साथ ही गाइस इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। आपको सबसे पहले स्टेप में एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट या फिर रीबूट कर देना है और दूसरे स्टेप के अंदर आपको एक बार अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है, नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको ऐप्स वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। तो आपको राइट साइड में ऊपर की तरफ थ्री डॉट्स देखने को मिलेगी, आपको इन पर टैप करना है। यहाँ पर आपको हो सकता है शो सिस्टम ऐप वाला ऑप्शन देखने को मिले या फिर शो ऑल ऐप्स वाला ऑप्शन देखने को मिल जाए, तो आपको उस पर क्लिक करना होगा। जिसके बाद दोस्तों जो हाइड एप्लीकेशन है वो भी आपके सामने यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको सभी एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं और इन्हीं में आपको सर्च करना होगा package installer. तो package installer वाली जो एप्लीकेशन जो एमबी के अंदर है आपको इस पर टैप करना है। फिर आपको नीचे से फोर स्टॉप करना है, क्लियर डाटा पर क्लिक करना है, यहाँ से करना है इसका क्लियर ऑल डाटा। फिर आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों अब आपको एक बार अपने फ़ोन की सेटिंग को अगेन ओपन करना है, अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपके फ़ोन पर कोई अपडेट तो नहीं आई हुई। अगर आपको अपडेट देखने को मिलती है आप अपने फ़ोन को यहाँ से अपडेट कर लेना और उसके बाद आपको एक बार फ़ोन को रीस्टार्ट करना है तो हंड्रेड एंड परसेंट जो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगर दोस्तों फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, अगर आप सैमसंग कंपनी का फ़ोन यूज करते हैं, ऊपर आपको सर्च बार दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सर्च कर देना है रीसेट सेटिंग। तो आपको यहाँ पर ऐप से रिलेटेड सेटिंग देखने को मिल जाएगी जिसको आपको रीसेट करना पड़ेगा। अगर आप रेडमी एम आई का फ़ोन यूज करते हैं तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, एडिशनल सेटिंग में आना होगा, नीचे की तरफ स्क्रॉल करना होगा और यहाँ पर फैक्ट्री रीसेट वाले एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। आपके फ़ोन के अंदर जो भी आपका डाटा है इसको आप कहीं और किसी डिवाइस में मूव कर लेना और उसके बाद आपको यहाँ से इरेज ऑल डाटा करने के बाद आपको अपने फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट कर देना है। जिसके बाद दोस्तों जो आपकी प्रॉब्लम है ये हंड्रेड एंड परसेंट सॉल्व हो जाती है। तो आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, love you all, take care.